Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही टेस्टी झटपट से बनने वाली सोया चिली चाप की रेसिपी। जी हाँ, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में बनाएंगे, बहुत ही इजी वे से। तो चलिए आज की रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए यहाँ पर 400 ग्राम के करीब soya chaap, जो कि फ्रोज़न है, सभी जगह अवेलेबल है, मिल जाती है मार्केट में। मैंने इसे दो घंटे के लिए फ्रीज़र से निकाल कर रख लिया है। अब हम इसे क्या करेंगे, बॉइलिंग वाटर में ऐड करके थोड़ा सा तीन से चार मिनट के लिए बॉयल करेंगे। तो लीजिए, मैंने पानी को बॉयल कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे ये soya chaap की स्टिक्स। बस बिल्कुल हाई फ्लेम पर हम इसे तीन से चार मिनट के लिए बॉयल कर लेंगे। फ्रेंड्स, हमें बॉयल इसीलिए करना पड़ता है कि हमें स्टिक्स को इसे अलग करना होता है, इसलिए हम इसे बॉयल कर लेंगे। बस एक बॉयल आ जाए, बस अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे स्ट्रेन कर लेंगे। और थोड़ा सा ठंडा होने के बाद अब हम इसे स्टिक्स से अलग कर लेंगे। मैं आपको पूरा प्रोसेस दिखाऊंगी किस तरह से हमने इसे स्टिक्स से अलग करना है। तो लीजिए, देखिए ठंडी हो चुकी हैं। अब हम इसे ऐसे स्टिक्स से अलग कर लेंगे। बस बहुत ही इजी है। अब हम इसे अपने मन चाहे पीसेस में कट कर लेंगे। तीन से चार पीसेस में मैं इसे कट कर लूँगी। बस आप अपने अकॉर्डिंग छोटे बड़े पीसेस से कट कर सकते हैं। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, एक बाउल लेंगे, बाउल में ऐड कर देंगे थोड़ा सा जिंजर बारीक कटा हुआ, जिससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। मैदा ऐड करेंगे, ऑल पर्पस फ्लावर दो बड़े चम्मच, नमक और ब्लैक पेपर ऐड करेंगे। थोड़ा सा हम इसमें ऐड करेंगे चाट मसाला। बस अब हम थोड़ा सा पानी ऐड करके इसकी अच्छे से कोटिंग कर लेंगे। सभी soya chaap पर अच्छे से कोट हो जाए मैदा। और इसे अच्छे से मैंने हाथों की हेल्प से ही इसे मिक्स कर लिया है। अब हम इसे करेंगे फ्राई। फ्राई हमें बिल्कुल लो मीडियम फ्लेम पर करना है ताकि ये अंदर तक अच्छे से कुक हो जाए। फ्रेंड्स, soya chaap का अपना कोई भी टेस्ट नहीं होता, इसे टेस्ट देना पड़ता है। मैंने पहले भी अपनी वीडियोस में बताया है, आप उन्हें चेक कीजिए। देखिए अच्छे से soya chaap ब्राउन हो चुकी है, क्रिस्पी हो चुकी है। अब हम इन्हें प्लेट पर निकाल लेंगे। सभी हमने सभी को फ्राई कर लिया है। अब हम चलते हैं इसकी सॉस बनाने की तरफ। सॉस बनाने के लिए हमें चाहिए कढ़ाई या पैन। इसमें थोड़ा सा ऑयल ऐड करेंगे। अब हम इसमें बारीक कटे हुए गार्लिक और जिंजर ऐड कर देंगे।
बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है फ्रेंड्स। अब हम क्या करेंगे, इसमें अदरक, जिंजर ऐड कर देंगे, इसे भी अच्छे से सौटे कर लेंगे लहसुन के साथ। अब हम इसमें ऐसे पेटल्स में कटे हुए अनियंस को ऐड कर देंगे। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है फ्रेंड्स। आप इसी तरह से सॉस बनाइए, बहुत ही टेस्टी बनती है। कैप्सिकम आपको ऐड करेंगे, मैंने यहाँ पर ग्रीन कैप्सिकम ली है, आप लाल पीली जो भी आपको अच्छी लगे ऐड कीजिए। अच्छे से सौटे करेंगे, थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे और इसके साथ ही हम ऐड कर देंगे ब्लैक पेपर। बहुत अच्छा टेस्ट आता है। सौटे करेंगे दो तीन मिनट के लिए। गैस को हम बिल्कुल फ्लेम पर रखेंगे, हाई पर। अब इसमें सॉसेज ऐड कर देंगे, red chilli sauce, green sauce, soya sauce का एक चम्मच और ऐड कर देंगे यहाँ पर हम थोड़ी सी पिज़्ज़ा पास्ता सॉस, इससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब हम इसमें जो फ्राई किए हुए थे हमारे soya chaap के पीसेस वो ऐड कर देंगे। बस फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर कॉर्नफ्लोर का यूज़ नहीं किया, घर पर बना रहे हैं तो कॉर्नफ्लोर को यूज़ नहीं कीजिए। बस थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। दो तीन मिनट के लिए हम इसे ढककर भी पका कुक कर सकते हैं। अगर आप ना चाहें तो ऐसे ही कुक कर लीजिए। रेडी है हमारी सोया Chilli Chaap बन के। गार्निश करेंगे स्प्रिंग ऑनियन या फिर कोरिएंडर लीफ से। तो लीजिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। बहुत ही टेस्टी यमी बनी थी फ्रेंड्स, आप इसे इसी तरह से बनाइएगा। बहुत ही टेस्टी बनी थी, बच्चों को, फैमिली को, सबको अच्छी लगी थी। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप इसे स्टार्टर में भी बना सकते हैं। बस एक पीस मैं आपको ऐसे दिखा रही हूँ, अंदर तक सॉसेस इसके जा चुकी हैं। मैं एक कट कर कर दिखाती हूँ, देखिए कितनी सॉफ्ट बनी है। अगर फ्रेंड्स आपको हमारी आज की Chilli Soya chaap की रेसिपी अच्छी लगे, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए good bye, take care and happy cooking.